Hello my dear student, welcome to our YouTube channel and our application. बेटा आज हम अपना जो Labour Cost है बेटा लास्ट सम करेंगे क्वेश्चन नंबर 18। क्या बोल रहे हैं? Calculate the earning of A and B from the following particular from the month. एक मंथ का दिया गया है बेटा और यहाँ पर दो जने, कौन से, ए और बी। ये रहा ए और ये रहा बी। उसका क्या करना है? अर्निंग फाइंड करना है। मतलब हमें क्या फाइंड करना है सर? नेट वेजेस। हमें क्या, नेट लेबर या तो लेबर या तो वेजेस बोलो, क्या करना है? फाइंड करना है। और उसको क्या करना है? अलोकेट करना है किसमें? The labour cost of each job X Y Z. तीन जॉब है अलग अलग, उसमें क्या करना है? ये एक्स वाई जेड बेटा तीन अलग अलग जॉब्स है। जैसे पिछले वाले समय जॉब नंबर 100 था, जॉब नंबर 101 था, ऐसे यहाँ पर बेटा job number X Y Z तीन अलग अलग है। पिछले वाले में दो जॉब था, इस वाले में बेटा तीन जॉब है। उसमें अलोकेट करना है। सबसे पहले बेसिक वेजेस कितना दिया? 100, 160 दिया गया है। डियरनेस अलाउंस कितना दिया गया है बेटा? ये 50%, 50%, 50% किसका रहेगा? बेसिक वेजेस का रहेगा। Contribution to provident fund on the basic wages, basic wages के हिसाब से देना है, 8%, 8% के हिसाब से देना है। Contribution to employee state insurance on basic wages 2%, 2% के हिसाब से देना है। मतलब ये जो भी आएगा इसके हिसाब से क्या करना है, हमें देना है। ये भी हो गया। और ओवर टाइम, ओवर टाइम किसका दिया है बेटा? 10 आवर्स। किसका दिया गया? ए का। बी का कुछ भी दिया गया नहीं है। आगे क्या बोल रहे हैं बेटा? Normal working hours for a month कितना दिया गया? 200, मतलब 200 घंटे काम कर रहे हैं बेटा। ये थोड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक था। Over time is paid at a double the total, double total किसका करना है? वेजेस एंड डीएनएस अलाउंस का क्या करना है, हमें देना है। मतलब वेजेस और डीएनएस को ऐड करो, उसका जो भी आएगा उसका क्या करेंगे, डबल करके हम क्या करेंगे, उसको पैसा देंगे। मतलब basic wages plus dearness allowance के हिसाब से उसको ओवर टाइम दिया जाएगा। Employee and employer contribution to state insurance policy as the following proportion. सबसे पहले यहाँ पर जॉब में वर्कर ए का 40% जॉब एक्स में कर रहा है, वाई में 30%, जेड में 30%, वर्कर बी का 50%, 20%, 30%। Over time is done by the job Y at क्या लिखा है, रिस्पेक्टिव ऑफ अ कस्टमर। मतलब ओवर टाइम खाली किस पे हो रहा है बेटा? वाई पे ही खाली क्या करना है, ओवर टाइम देना। मतलब ओवर टाइम का जो भी पैसा आएगा खाली किस में जाएगा बेटा? वाई में। ये ओवर टाइम का पैसा किस में जाएगा? जॉब वाई में जाएगा। तो सबसे पहले बेटा बहुत ही सिंपल है, जैसा हमने लास्ट सम में किया था सेम टू सेम वैसा ही करना है। सबसे पहले सर यहाँ पर बेसिक वेजेस, सबसे पहले यहाँ पर लिखो statement showing earning and the cost. सबसे पहले यहाँ पर पर्टिकुलर ए बी का अमाउंट, सबसे पहले इधर आ जाएगा बेटा बेसिक वेजेस। सबसे पहले इधर लिखो बेटा बेसिक वेजेस कितना दिया गया है सर ए का 100 और 160, तो यहाँ पर आ जाएगा 100 आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा 160 आ जाएगा। उसके बाद सर यहाँ पर दिया है डीएनएस अलाउंस, तो यहाँ पर लिखो बेटा डीए, डीए कितना बोला है बेटा, फिफ्टी परसेंट ऑफ किस पे रहेगा बेटा, बेसिक वेजेस पे रहेगा। बेसिक वेजेस का कितना लेना है, फिफ्टी परसेंट। सर इसका हंड्रेड का फिफ्टी परसेंट करेंगे फिफ्टी रुपीज़, इसका करेंगे eighty rupees. Clear, eighty to sixty हो जाएगा, एटी मल्टीप्लाई बाय टू। उसके बाद क्या आ जाएगा, ओवर टाइम। सर कैसे आप लिख रहे हो, अरे भैया देखो ना इधर बेसिक वेजेस, डियरनेस और ओवर टाइम तीनों को ऐड करोगे क्या मिलेगा, gross wages less employee contribution to PF और एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो नेट वेजेस पेबल हमें मिल जाएगा। तो सबसे पहले ये आ गया बेटा इधर, तो अभी यहाँ पर आ जाएगा ओवर टाइम। तो इधर लिखो बेटा ओवर टाइम। तो इसके लिए बेटा अलग से यहाँ पर हम क्या करेंगे, लिखेंगे over time calculation of over time wages. सबसे पहले ओवर टाइम वेजेस किसका हो रहा है बेटा, ए का, क्योंकि ए ही कर रहा है ना ओवर टाइम, तो यहाँ पर ए, तो इधर आ जाएगा बेटा ए का ओवर टाइम लेना है। तो कैसे लेंगे सर, यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, डबल, मतलब डबल मतलब टू एक्स। किसका लेना है बेटा, बेसिक वेजेस प्लस किसका करना है, डीए का डबल करना है। और नॉर्मली कितना घंटा काम कर रहे हैं सर हम, दो सौ घंटा काम कर रहे हैं, मतलब पर आवर का रेट मिल जाएगा। अरे किसी भी चीज़ का पर आवर का रेट निकालना है, जैसे एग्जांपल के तौर पे मेरी सैलरी है बेटा ऑफिस में पाँच हज़ार रुपये, कितनी सैलरी है, पाँच हज़ार, और बॉस मुझे डियरनेस अलाउंस दे रहा है करीब करीब पकड़ के चलो पाँच हज़ार रुपया, तो टोटल मेरी सैलरी कितनी हुई सर, दस हज़ार मेरी सैलरी हुई। दस हज़ार में मैं कितने घंटे काम कर रहा हूँ, दस हज़ार में पकड़ के चलो मैं सौ घंटे काम कर रहा हूँ। कितने घंटे काम कर रहा हूँ बेटा, सौ घंटे महीने में, तो जीरो जीरो माइनस करो, कितना आ गया बेटा पर आवर का रेट कितना आ गया, हंड्रेड। तो वही चीज़ लिखा है ना, basic wages plus DA upon में क्या करेंगे, कितना आवर काम करे, जैसे दो सौ आवर काम करे तो डिवाइड बाय दो सौ। सर आगे टू क्यों लिखा है, क्योंकि बोला गया है ना ओवर टाइम का रेट कितना है बेटा, ओवर टाइम का rate, over time is paid at the double, double का मतलब क्या करना पड़ेगा, टू एक्स। तो इधर मैंने आगे क्या लिख दिया बेटा, टू एक्स मैंने क्या कर दिया, लिख दिया। मल्टीप्लाई, वो कितना घंटा ओवर टाइम कर रहा है बेटा, इधर देखो दिया गया कितना घंटा ओवर टाइम कर रहा है, दस घंटा। तो मल्टीप्लाई बाय ओवर टाइम दस घंटा कर रहा है, तो मल्टीप्लाई कितना करो, दस करो, तो आपको क्या हो जाएगा, रेट मिल जाएगा। तो चलो सर शुरू करते हैं। सबसे पहले two wages plus DA, wages plus DA किसका कर रहे हैं सर, ये ओवर टाइम किसका था बेटा, ए का। तो कितना आया सर, ए डेढ़ सौ रुपया आया, तो यहाँ पर करो वन फिफ्टी, ये हो गया, अपॉन में टू हंड्रेड मल्टीप्लाई क्या करना है सर, हंड्रेड कर देना है। तो अरे सॉरी मल्टीप्लाई कितना घंटा काम कर रहा था, सॉरी दस घंटा काम कर रहा था, तो कितना आ जाएगा सर, इधर टेन आ जाएगा। गलती से मैंने हंड्रेड लिख दिया था। टेन घंटा एक्स्ट्रा काम कर रहा है, ओवर टाइम कितने आवर्स काम कर रहा है बेटा, टेन आवर्स। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, टेन आवर्स में क्या करूँ, लिख दो। क्लियर है। तो चलो सर सबसे पहले one fifty multiply by two divide by two hundred, तो कितना है, one point five multiply by ten करो sir, one point five multiply by ten करो सर, कितना आ गया सर, पंद्रह रुपया आपको आ गया। ए का कितना आ गया सर, पंद्रह रुपया। तो इधर लिखो बेटा, ओवर टाइम का कितना आ गया सर, पंद्रह रुपया आपको आ गया। क्लियर। इसका डैश चाहिए तो इधर लिख देना बेटा वर्किंग नोट नंबर वन। कहाँ से आ रहा है बेटा? वर्किंग नोट नंबर वन। तो यहाँ पर लिखना working note number one, calculation of over time, working note number one हमने क्या करके calculation of over time wages हमने निकाल दिया। चलो ये भी हो गया, ये भी हो गया। अभी क्या करना है, लेस एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन पीएफ और ईएसआई, तो यहाँ पर आएगा लेस एम्प्लॉयज कंट्रीब्यूशन। तो ये सबको ऐड करोगे तो क्या मिलेगा सर, मेरे को ग्रॉस वेजेस क्या होगा मेरे को मिल जाएगा। तो ये सबको ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा, ग्रॉस वेजेस, तो ये 150 मतलब 165 पकड़ के चलो, और ये 160 प्लस 80 कितना हो जाएगा 240। तो इधर आ जाएगा 240 और ये 100 प्लस 50 प्लस 15 165 हो गया। ये ग्रॉस वेजेस। अभी लेस लेस आ जाएगा बेटा एम्प्लॉइज कंट्रीब्यूशन। तो सबसे पहला किसमें कर रहे हैं, पीएफ, उसके बाद क्या एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस। क्लियर है? पीएफ का कितना परसेंट बोला गया है बेटा, 8% और इंश्योरेंस का 2%। तो यहाँ पर आएगा 8% ऑफ बेसिक वेजेस और इसमें कितना करना है सर, 2%। 2% ऑफ किस पे रहेगा सर, बेसिक वेजेस पे रहेगा। क्लियर है? तो एक काम करो सर, ये हंड्रेड रुपीज़ है बेटा, हंड्रेड का हमें एट परसेंट तो एट रुपये आएगा और हंड्रेड का टू परसेंट टू रुपीज़ आएगा। इसका वन सिक्सटी, वन सिक्सटी का एट परसेंट करो बेटा और ट्वेल्व पॉइंट एट ज़ीरो आपको आ जाएगा और इसका टू परसेंट तो one sixty multiply by two percent करो सर, थ्री पॉइंट टू ज़ीरो आपको आंसर आ जाएगा। क्लियर है? तो ये सबको क्या करना है सर, इसमें से माइनस कर दे रहे हैं। तो यहाँ पर जो आंसर आएगा उसको क्या बोलेंगे सर, नेट वेजेस। क्या बोला जाएगा बेटा इसको, नेट वेजेस बोला जाएगा। तो एक काम करो, 165 माइनस टेन मतलब 155 इसका आ गया और 240 माइनस ट्वेल्व पॉइंट एट माइनस थ्री पॉइंट ज़ीरो कितना आंसर आ गया सर, 224 अपने को क्या आ गया सर, नेट वेजेस आपको आ गया। मतलब नेट Labour Cost बोलो या तो नेट वेजेस पेबल बोलो तो भी चलेगा। क्लियर है? नेट वेजेस क्या आ जाएगा, ये पेबल अपने को मिल गया। आगे क्या बोल रहे हैं बेटा, हमें क्या फाइंड करना पड़ेगा, स्टेटमेंट ऑफ Labour Cost. मतलब हमने अभी तक क्या फाइंड किया बेटा, अभी हमने ये वाला किया स्टेटमेंट ऑफ ग्रॉस वेजेस और नेट वेजेस फाइंड किया। अभी क्या फाइंड करना पड़ेगा, statement of labour cost. Labour cost में क्या आएगा, वेजेस और क्या आएगा, डी है, उसको ऐड करो तो क्या आएगा, बेसिक वेजेस प्लस क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। और उसमें क्या होगा, अदर अलाउंस क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा, जैसे employ country P F E S I, बस यही दो दिया गया, उस दो को क्या कर देना, ऐड करना है। तो टोटल Labour Cost हमें मिल जाएगा, उसमें working hours divide by working hours करोगे तो क्या हो जाएगा, आइडल टाइम तो कुछ दिया गया नहीं है तो एक्स तो क्या आएगा बेटा, work total labour cost per hour अपने को मिल जाएगा। तो देखो कैसे मैं करता हूँ, सबसे पहले इधर देखो स्टेटमेंट ऑफ Labour Cost जैसे पिछले वाले सम में किया था सेम लास्ट वाले सम में, सबसे पहले यहाँ पर आ जाएगा बेटा बेसिक वेजेस, तो यहाँ पर लिखो सर सबसे पहले बेसिक वेजेस, इसका कितना दिया गया था सर 100 दिया गया था, इसका कितना दिया गया 160। अभी उसमें क्या करना है सर डीए, डीए कितना बोल रहे हैं सर 50% ऑफ किसका बोल रहे हैं सर बेसिक वेजेस, 50% किसका दिया गया बेसिक वेजेस का दिया गया है, क्लियर है। तो यहाँ पर आ जाएगा 50 और यहाँ पर कितना आ जाएगा 80, दोनों को क्या करो ऐड कर दो, तो इसका दोनों को ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा सर 150, और यहाँ पर 0 0 ऐड करो तो 240 आई थिंक सो, तो 160 प्लस 80 240। तो इसको क्या बोलेंगे बेटा बेसिक वेजेस प्लस क्या बोला जाएगा डीए। हालांकि तुम डायरेक्ट भी लिख सकते हो पर हम डायरेक्ट लिखेंगे नहीं, क्यों, अपना काम है बेटा, आराम से लिखो, अच्छे से लिखो। चलो ये हो गया बेसिक वेजेस प्लस डीए। अभी यहाँ पर क्या होगा ऐड, यहाँ पर क्या आएगा पीएफ, कितना बोल रहे हैं सर पीएफ कितना बोला था 8% बोला था ना पीएफ, हाँ प्रोविडेंट फंड कितना बोला था 8%, तो पीएफ कितना आ जाएगा बेटा 8% ऑफ बेसिक वेजेस, और ईएसआई कितना बोला था सर यहाँ पर आ जाएगा 2% ऑफ बेसिक वेजेस। ये तो हमने ऊपर लिखा बेटा सेम टू सेम, इसी को क्या करो कॉपी पेस्ट कर दो। ये रहा बेटा, ऊपर से ही कॉपी पेस्ट करो। कितना आया था सर इसका 8 रुपये आया था और इसका 2 रुपये आया था। इसका कितना आया था सर 12.80 आया था, 3.20। इसको क्या करना है सर सभी को ऐड करो तो क्या मिलेगा टोटल Labour Cost अपने को क्या हो जाएगा मिल जाएगा। एक काम करो सभी को ऐड कर दो इधर, तो इसको क्या बोलेंगे टोटल Labour Cost. अभी बेटा कुछ एक्स्ट्रा कुछ दिया गया नहीं, देखो सम में अगले बार क्या था आ, ये एमिनिटीज़ एमिनिटीज़ वगैरह दिया गया था, एक्सपेंडिचर और एमिनिटीज़, यहाँ पर कुछ भी बोला गया नहीं है, क्लियर। तो लिखने की जरूरत नहीं है। हालांकि पिछला सम इससे ज़्यादा डिफिकल्ट था जहाँ तक मेरे को लग रहा है, क्योंकि दो बार ओवर टाइम था, सब अच्छा था। यहाँ पर ये सबको ऐड करो तो 160 आ जाएगा, 240 प्लस ये 12.80 प्लस 3.20 कितना आ जाएगा 256 आपको क्या हो जाएगा इसका आंसर आ जाएगा टोटल Labour Cost. अभी यहाँ पर आते हैं our works, कितना घंटा काम कर रहे हैं बेटा, कितना घंटा काम कर रहे हैं यहाँ पर दिया गया, कितना घंटा काम कर रहे हैं कहाँ गया ये रहा our works, कितना घंटा काम कर रहे हैं, वर्किंग आवर्स कितना है 200। तो यहाँ पर लिखो बेटा वर्किंग आवर्स कितना हो रहा है बेटा 200 आवर्स। तो यहाँ पर 200 आवर्स क्या कर रहे हैं सर काम कर रहे हैं। तो जो भी इससे क्या करो उसको डिवाइड कर दो तो क्या आ जाएगा Labour Cost पर आवर लिखो तो भी चलेगा, तो यहाँ पर आ जाएगा Labour Cost per hours, clear है। देखो इधर भी सेम ही किया है ना बेटा, देखो इधर टोटल ये सबको करना है। तो यहाँ पर जो भी आएगा बेटा इसको क्या करना है, इफेक्टिव आवरली वर्क मतलब टोटल Labour Cost अपॉन में क्या है इफेक्टिव वर्किंग आवर्स, तो क्या आ जाए इफेक्टिव आवरली कॉस्ट, या तो हमने क्या लिखा बेटा यहाँ पर Labour Cost पर आवर, तो एक ही होता है बेटा 160 डिवाइड बाई 200 करो सर, आंसर कितना आ जाएगा 0.80। ये क्या है पर आवर का रेट है, क्लियर है। यहाँ पर 256 डिवाइड बाई 200 तो कितना आएगा 1.28 आपको क्या हो जाएगा आंसर आ जाएगा, क्लियर है। Labour Cost पर आवर आपको आंसर आ गया। अभी स्टेटमेंट उसको क्या करना है बेटा अलोकेट करना है, किसमें अलोकेट करके बेटा तीन जॉब है अपने पास, A sorry X Y Z, तीनों जॉब में क्या करेंगे हम, क्या करेंगे उसको अलोकेट कर देंगे। हाँ बेटा यहाँ पर एक फॉर्मेट बना देंगे, statement showing allocation of wages to job. सबसे पहले तीन जॉब्स था, job X, job Y, job Z, यहाँ पर टोटल आ गया, पर्टिकुलर अपने को आ गया। सबसे पहले यहाँ पर किसका कर रहे हैं सर, ए का। सबसे पहले कौन है बेटा यहाँ पर ए, कहाँ गया ये रहा। अपने पास बेटा दो वर्कर थे, पहला है ए और बी, तो सबसे पहले ए और बी का किसमें देना है सर, वर्कर ए, तो यहाँ पर लिखो वर्कर्स ए, तो सबसे पहले इधर आ जाएगा बेटा वर्कर्स ए। और सबसे पहले वर्कर ए में क्या आ जाएगा ऑर्डिनरी वेजेस, तो यहाँ पर आ जाएगा ordinary wages. Sir worker A का वेजेस कितना था बेटा, ऊपर अब भी हमने निकाला कितना वेजेस था वर्कर ए का 160, तो 160 को कौन से रेशो पे देना है, वर्कर ए का टोटल वेजेस कितना था 160 था, उसको कौन से रेशो पे देना है बेटा, इधर आ four is to three is to three, मतलब फोर्टी थर्टी थर्टी कर दो तो भी चलेगा। यहाँ पर ऐसा लिखो फोर्टी थर्टी थर्टी लिखो तो भी चलेगा, या तो four is to three is to three लिखो तो भी चलेगा। तो एक काम करो 160 डिवाइड बाई डिवाइड बाई क्या करना है सर 10, क्योंकि four plus three seven, seven plus three ten, तो मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई फोर करो, इसका कितना आ जाएगा सिक्सटी फोर आ जाएगा। इसका करेंगे कितना आ जाएगा सर फोर्टी एट, इसका भी थ्री है तो कितना आ जाएगा फोर। आपको आता है ना बेटा रेशियो में डिवाइड करना है। अभी उसके बाद क्या था ओवर टाइम, और ओवर टाइम के बारे में क्लियरली बोला गया था। ओवर टाइम का सबसे पहले देखो कितना पैसा आया, इधर आ, ओवर टाइम का कितना पैसा आया, ओवर टाइम का आया पंद्रह रुपया, एक ही था ना, ओवर टाइम का कितना पैसा आया पंद्रह रुपया आया। तो ओवर टाइम का जो पंद्रह रुपया है बेटा, तो ओवर टाइम का टोटल आया पंद्रह रुपया, सॉरी ओवर टाइम का पंद्रह रुपया किसको देना है, देखो over time is done by the job Y on the requirement of the customer, मतलब खाली किसको देना है, जॉब वाई को ही देना है, मतलब जॉब वाई में ही खाली ओवर टाइम का कितना लिखना है पंद्रह रुपया क्या करना है लिख देना है। ये हो गया। अभी इसका कितना आया था, वर्कर बी का आया था आपको टू फिफ्टी सिक्स, तो इधर लिखो वर्कर बी तो सबसे पहले आ जाएगा इधर वर्कर पी, अभी सबसे पहले आ जाएगा इसमें सेम ऑर्डिनरी वेजेस 256, इसको कौन से रेशो पे देना है बेटा, इधर क्लियरली दिया गया 256 कौन से रेशो पे देना है सर, 5 2 3। तो यहाँ पर आ जाएगा कौन से रेशो पे देना है, 5 2 और 3 रेशो पे देना है। तो एक काम करो 256 डिवाइड बाय 10 मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई 5 करो, 128 2 करो कितना आ जाएगा 51.20 और इसका आ जाएगा 3 करेंगे तो कितना आएगा 760.80। क्लियर है? सभी का क्या कर दो इधर टोटल कर दो, तो ये सबको करेंगे तो इधर क्या लिख देना बेटा टोटल लिख दो, हो जाएगा अपना सम हो गया। मतलब सबसे पहले 160 प्लस 15 प्लस 256 तो टोटल 431 रुपीज़ दे रहे हैं। जॉब वाई में कितना खर्चा किया 640, अरे सॉरी 64 आएगा इधर, ये भगवान मैं क्या कर रहा हूँ 64 प्लस 128 करेंगे कितना आएगा 192 आ जाएगा, इसमें आ जाएगा 48 प्लस 15 प्लस 51.20 करेंगे कितना आ जाएगा 114.20, 48 प्लस 76.80 कितना आ गया सर 124.80 आ गया। प्लस करो एक बार one one four point one one four point two zero plus one ninety two आ गया सर 431। यस, इसका मतलब अपना सम क्या आ गया राइट आ गया। सबका टोटल करके देखने का, देखो गलती हो गई पकड़ा गई ना इधर 64 640 लिख दिया था। बहुत ही सिंपल सम है बेटा, एक्सपेक्ट करूँगा अगर इसके आगे वाला क्वेश्चन 17 देखा तो 18 में कुछ भी नहीं है। वीडियो पसंद आया ही होगा बेटा। थैंक यू सो मच जुड़ने के लिए, thank you so much, bye bye.